रेसलर विनेश फुगाट ने विधानसबा चुनाव में जीत हासिल कर ली है। कॉंग्रेस जुलाना से विनेश को टिकेट दिया था। उन्होंने भाजपा के योगेश कुमार को हरा दिया। विनेश पैरेस ओलंपिक में भारत के लिए हिस्सा ले चुकी थी। वे पचास कीगर कैटेगरी के फाइनल में पहुच गई थी। पूरे देश को उमीद थी कि गोल्ड मेडल लेकिन फाइनल से पहले विनेश का वजन 100 ग्राम ज्यादा था। और इसी वज़ा से डिस्कॉलिफाय उन्हें कर दिया गया। पेरिस ओलंपिक के बाद विनेश फोगाट के साथ बजरंग पुनिया भी कॉंग्रेस में शामिल हुए थे। बजरंग ने 2020 तोक्लियो ओलंपिक में मेडल जीता था। विनेश की जीत के बाद उन्होंने शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पर लिखा। देश की बेटी विनेश फोगाट को जीत की बहुत बहुत बदाई यह लड़ाई सिर्फ एक जुलाना सीट की नहीं थी सिर्फ दीन चार और प्रत्याशियों के साथ नहीं थी सिर्फ पार्टियों की लड़ाई नहीं थी यह लड़ाई देश की सबसे मजबूत दमनकारी श थिक्ष ब्रिज भूशन शडर्ण सिंग के खिलाफ है आंदूलन किया ऒया था महिलार्सलर्स ने ब्रिज भूशन पर लौन शोशन का आरोप लगाया था यह आंदूलन जंतर मंतर पर शुरू किया गया था इस दौरान उन्हें DRSB कर लिया गया था विधान सब चुनाव में विनेश को 6,015 वोटों से जीत मिली है वे शुरुआत 5 राउंड तक पीछे चल रही थी लेकिन फिर वापसी करते हुए जीत आसिल कर ही ली विनेश को कुल 65,080 वोट पड़े इस सीट से खड़े भाजपा के उमीदवा योगेश कुमार को 69,065 वोट से संतोश करना पड़ा WWE में लड़ चुकी तवीता दलाल सीट से आपकी उमीदवार ने सिर्फ 1280 वोट ही मिले जुलाना सीट पर कुछती के दंगल की दबंगल विनेश फोगाट की धमक अपचा चुकी है अब देखना ये है कि विनेश फोगाट हर्याना के लिए ऐसा क्या करती है कि वे आगे भी अपनी पोजीशन ऐसे ही बनाए रखे